दोस्तों Tech With iQ की एक और नई वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी लोगों ने वीडियो के थंबनेल में तो देख ही लिया होगा, अगर आप भी उत्तराखंड के अंतर्गत vdo vpdo इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आज के वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि कंप्लीट जानकारी आपको आज की इस वीडियो में देने वाले हैं, किस तरीके से आपको इस फॉर्म को फिल करना है, किस तरीके से आपको यहाँ पे पेमेंट करना है, सभी चीज़ों के बारे में आपको आज की इस वीडियो में डिटेल में बताने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पे पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। साथ ही साथ इस वीडियो को उन सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए जो भी इस फॉर्म के लिए आवेदन करना चाहते हैं, ताकि वो भी इस वीडियो को देखकर अपना फॉर्म आसानी से फिलअप कर पाएँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको uksssc की ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है, जिसका जो डायरेक्ट लिंक आपको हमारी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी देखने को मिल जाएगा, या फिर आप अपना कोई एक ब्राउजर ओपन कर लीजिए। आप यहाँ पे सर्च करेंगे uksssc, first वाली वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद में कुछ इस तरीके से आप सभी के सामने uksssc की ऑफिशियल साइट ओपन होकर आ जाती है। आप यहाँ पे नीचे की ओर में स्क्रॉल करेंगे, काफ़ी सारे लिंक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से एक नया पेज आप सभी के सामने ओपन होकर आ जाएगा। आपको यहाँ पे राइट साइड में एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है रजिस्ट्रेशन एंड लॉगिन, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से फिर से आप सभी के सामने एक नया इंटरफेस ओपन होकर आ जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्म फिल करने की जो स्टार्ट और एंड डेट है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। साथ ही में आपको यहाँ पे अप्लाई हेयर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिस पे क्लिक करके आप अपना एक नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। या अगर आपकी ऑलरेडी यहाँ पे लॉगिन आईडी बनी है तो आप अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड के थ्रू यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, जिसके बाद में आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो आपके यहाँ पे हम रिकमेंड करेंगे आप यहाँ पे अप्लाई now इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना एक नया रजिस्ट्रेशन कीजिए। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से एक नया पेज आप सभी के सामने रजिस्ट्रेशन के लिए ओपन होकर आ जाएगा। सबसे पहले आपको आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी है, जिसमें आप एप्लीकेंट का फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम फिल करेंगे। फादर नेम आपको फिल कर लेना है, आप यहाँ पे मदर नेम फिल करेंगे। इसके बाद में आपको जेंडर का सिलेक्शन कर लेना है, मैरिटल स्टेटस आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद में आपको नेशनलिटी का सिलेक्शन कर लेना है, साथ ही में एप्लीकेंट का आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन टाइप पूछे जाएंगे, जिसमें कि सबसे पहले अगर आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है तो आप यहाँ पे येस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। इसके बाद में आपको फिर से नीचे की ओर में स्क्रॉल कर लेना है। आपको यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट एलिजिबिलिटी टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें कि आपको येस और नो में अपना आंसर सेलेक्ट करना होता है। पहला ऑप्शन आप सभी को यहाँ पे देखने को मिल जाता है, अगर आपका नाम उत्तराखंड के किसी भी सेवायोजन कार्यालय में पंजीकृत है तो आप यहाँ पे येस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए। अपना रजिस्ट्रेशन नंबर आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद में आपका जो भी एम्प्लॉयमेंट ऑफिस होगा यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। नीचे आपका रजिस्ट्रेशन जिस भी डेट को हुआ है आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद में आपका रजिस्ट्रेशन कब तक वैलिड है डेट आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है। अगर आप उत्तराखंड में किसी सरकारी सेवा में कार्यरत हैं तो आप येस और नो में यहाँ से सिलेक्ट कीजिए। इसी के साथ में आपको तीसरा ऑप्शन देखने को मिल जाता है, अगर आपने उत्तराखंड में हाई स्कूल या फिर इंटरमीडिएट की परीक्षा उत्तीर्ण की है तो आप यहाँ पे येस और नो में सिलेक्ट कीजिए।
इसके बाद में जो चौथा स्टेप आप सभी को देखने को मिल जाता है, अगर आपके माता पिता यहाँ पे उत्तराखंड में किसी सरकारी सेवा में कार्य करते हैं या फिर फोर्स ज्वाइन किए हैं और उत्तराखंड से बाहर जॉब कर रहे हैं तो आप यहाँ पे येस और नो सिलेक्ट कीजिए। इसके बाद में जो अगला स्टेप आप सभी को देखने को मिल जाता है, आपको आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पे फिल करनी होती है। सबसे पहले अगर दोस्तों आपने यहाँ पे आर्मी में जॉब की है तो आपको यहाँ पे येस और नो में सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में अगर आपके पास एनसीसी का बी सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे फिल कीजिए। इसके बाद में सी सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे येस और नो अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आपका जो भी एग्जाम सेंटर होगा आपको सिलेक्ट कर लेना है। सेकेंड एग्जाम सेंटर आप यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। इसके बाद में अगर आपको यूके ट्रिपल एस सी या फिर यूपीएससी के द्वारा कभी यहाँ पे ब्लैक लिस्ट किया गया है तो आप यहाँ पे येस और नो में सिलेक्ट कीजिए। इसके बाद में अगर आप पे कोई क्रिमिनल केस पेंडिंग है तो आप यहाँ पे येस और नो में सिलेक्ट कीजिए। जैसे आप सारी डिटेल फिल कर लेते हैं आपको नीचे की ओर में स्क्रॉल कर लेना है। अपनी कैटेगरी आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी होती है तो आप यहाँ पे सिलेक्ट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और अपनी कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी है। अगर आप यहाँ पे ई डब्ल्यू एस सिलेक्ट करते हैं तो नीचे आपको उसकी डिटेल को फिल करना होता है। सबसे पहले आपका जो डॉक्यूमेंट है किसके द्वारा बनाया गया है, फिर किसके द्वारा ऑथराइज किया गया है, आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद आपका सर्टिफिकेट जिस भी डेट को इशू होगा आप यहाँ पे फिल करेंगे। अपना सर्टिफिकेट नंबर आपको इंटर कर लेना है। इसके बाद में जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आपका सर्टिफिकेट बना है आप यहाँ पे फिल कीजिए। इसके बाद में आपका जो डॉक्यूमेंट है कब तक वैलिड है आप यहाँ पे इंटर कर लेना है। सब कैटेगरी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आप यहाँ पे उत्तराखंड महिला हैं तो आप यहाँ पे उत्तराखंड वुमेन इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप यहाँ पे पुरुष हैं तो आप नॉन इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में अगला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे इंटर कीजिए। इसके बाद में अपनी ईमेल आईडी इंटर कर लेनी है। मोबाइल नंबर आप यहाँ पे इंटर करेंगे। अगर आपके पास कोई अल्टरनेट मोबाइल नंबर है तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसके बाद में अपना कंप्लीट प्रेजेंट एड्रेस आप यहाँ पे फिल कर लेना है, जिसमें कि आपको स्टेट डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन कर लेना है। अपना विलेज नेम आपके यहाँ पे फिल कर लेना है। इसके बाद में पिन कोड नंबर आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसी तरीके से आपको यहाँ पे परमानेंट एड्रेस फिल करना है। अगर आपके दोनों एड्रेस सेम है तो आप इस वाले बॉक्स पे टिक कर लीजिए। इसके बाद में आपको आपका एक लॉगिन पासवर्ड क्रिएट करना होता है। अपने पासवर्ड को आप एक बार कंफर्म करेंगे। नीचे आपको कैप्चा देखने को मिल जाता है जिसे आप सॉल्व करके इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे। इसके बाद में डिक्लेरेशन फॉर्म पे आपको टिक कर लेना है और सारी डिटेल फिल कर लेने के बाद में आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से आप सभी के सामने एक नया इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। आपको यहाँ पे पांच स्टेप में अपना फॉर्म फिल करना होता है, जिसमें कि आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं आप पहुँच चुके हैं सेकंड स्टेप पे, जहाँ पे आपको आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल को ऐड करना होता है, जिसमें कि आपको टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन ये चार डिटेल यहाँ पे फिल कर लेनी होती है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे स्टेट का सिलेक्शन कर लेना होगा। इसके बाद में आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। आपका जो भी पासिंग ईयर होगा आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में जिस भी बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी से आपने पास आउट किया है आप यहाँ पे टाइप करेंगे।
आपने टोटल मार्क्स से कितने नंबर प्राप्त किए, अपना परसेंटेज आपको यहाँ पे इंटर कर लेना है। इसी तरीके से आपको आपकी सारी क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पे ऐड कर लेनी है। जैसे आपकी डिटेल यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो जाती है, आपको नीचे की ओर में स्क्रॉल कर लेना है। इसके बाद में कुछ अदर रिक्वायरमेंट डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी होती है, जिसमें सबसे पहले अगर आपके पास ट्रिपल सी का नए लाइट कंप्यूटर कोर्स है तो आप यहाँ पे येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में सेकंड नंबर पे अगर आपके पास सेंट्रल या फिर स्टेट लेवल पे कोई भी कंप्यूटर कोर्स का प्रशिक्षण है तो आप यहाँ पे येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आपके पास कंप्यूटर का वन ईयर का डिप्लोमा है तो आप यहाँ पे येस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, अदरवाइज आपको नो वाले ऑप्शन पे टिक कर लेना है। अगर आपने पहले कभी भी किसी भी गवर्नमेंट इंडस्ट्री में काम किया है तो आप यहाँ पे येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपको नीचे की ओर में स्क्रॉल कर लेना है। आप जिस भी पोस्ट के लिए यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं आपको सिंपली यहाँ पे टिक कर लेना है। अगर आप यहाँ पे सभी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको सिंपली उसके सामने टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप पहुंच चुके हैं अगले स्टेप पे, जहाँ पे आपको एप्लीकेंट की एक फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होता है। फोटो और सिग्नेचर आपको किस साइज और किस फॉर्मेट में अपलोड करने हैं उसकी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो जैसे आप ये डिटेल यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, इसके बाद आपको फिर से प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। आप यहाँ पे क्लिक टू प्रोसीड इस वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे आप सभी के सामने पेमेंट पेज ओपन होकर आ जाता है, जिसमें कि आप अपने कार्ड, यूपीआई या फिर क्यूआर कोड के माध्यम से या फिर इसके अलावा नेट बैंकिंग किसी भी माध्यम से यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पेमेंट सक्सेस हो चुका है। इसके बाद में आपको सिंपली यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म होगा आप सभी के सामने ओपन होकर आ जाता है, जिसे आप यहाँ से आसानी से प्रिंट भी करा सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको इस फॉर्म के लिए आवेदन करना है। I hope कि आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। हम मिलते हैं आपको फिर से किसी एक नई वीडियो के साथ।